जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SG STUDY पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे बीएसएफ ट्रेडमैन नई भर्ती 2022 के बारे में दोस्तों, और बहुत अच्छी न्यूज़ आप लोग के लेकर आए हैं, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट का एक ही सवाल था कि सर बीएसएफ ट्रेड्समैन के अंदर सबसे पहले क्या होता है और ये जो भी चीज़ होने वाला है वो कहाँ पर होगा, ये हमको बता दीजिए। तो इस वीडियो में आप लोग को सौ परसेंट प्रूफ के साथ बताऊंगा कि सबसे पहले बीएसएफ ट्रेडमैन के अंदर क्या होता है, फिजिकल होता है या रिटन होता है पहले, या मेडिकल होता है या डॉक्यूमेंटेशन होता है या ट्रेड टेस्ट होता है, क्या होता है सबसे पहले वो इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हो दोस्तों। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच कीजिएगा और जितने भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक जरूर कर लीजिएगा, जैसे कि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। तो चलिए आपको सब कुछ डिटेल में बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं बीएसएफ ट्रेडमैन की जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको ओपन कर लिया और इसमें सब कुछ आप लोगों को डिटेल में बताया गया है। तो सबसे पहले आप लोग देखोगे तो वैकेंसी आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पर सत्ताईस सौ अट्ठासी पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है। चलिए नीचे चलते हैं और आपको सबसे पहले बताते हैं कि सबसे पहले क्या होगा। तो आप लोगों को सबसे पहले दोस्तों होगा, जब जिसने भी फॉर्म को फिलअप कर दिया उसका सबसे पहले अगर एडमिट कार्ड आ जाता है तो सबसे पहले होगा दोस्तों होगा फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, जिसमें कि आप लोग के जो भी हाइट होंगे वो देखे जाएंगे, वो सब कुछ नापे जाएंगे। अगर सब कुछ है तो भाई एंट्री मिल जाएंगे, ठीक है। तो पहले आप लोग को फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होने वाले हैं पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे जो आप लोग का होंगे दोस्तों वो होंगे पीटी होंगे, ठीक है, जिसको बोलते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, ठीक है, जिसमें कि आप लोग को दोस्तों क्या होंगे, रनिंग होंगे, ठीक है। कितने का रनिंग होगा चलिए आप लोग को बता देते हैं दोस्तों। जैसे कि यहाँ पर फीमेल और मेल दोनों के लिए रनिंग होने वाले हैं, तो दोनों के लिए रनिंग कितना का होगा तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, मेल के लिए यहाँ पर जो रनिंग का टाइम रखा गया है, यहाँ पर देख लो पांच किलोमीटर का रनिंग आप लोग को चौबीस मिनट में कंप्लीट करने हैं, वहीं 1.6 किलोमीटर की रनिंग साढ़े आठ मिनट में कंप्लीट करने हैं फीमेल को। तो ये आप लोग को क्या होंगे पीईटी के अंदर फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के अंदर होगा। जो भी कैंडिडेट अगर ये चीज क्लियर कर लेते हैं मेरे भाई तो उनको बहुत अच्छा होने वाला है नेक्स्ट स्टेज में, मतलब कि जाने का मौका मिलेगा। अगर जो भी कैंडिडेट अगर इसको नहीं पार कर पाता है फिर यहीं पे वो आउट हो जाएंगे। जिसका भी भाई ये रनिंग क्लियर हो गया, मतलब पीईटी क्लियर हो गया, उसके बाद आप लोग का होगा डॉक्यूमेंटेशन, ठीक है, मतलब कि जो भी डॉक्यूमेंट ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते समय आप लोग को लगे थे वो सारे डॉक्यूमेंट आप लोग को वहां पर लेकर जाने होंगे, जैसे टेंथ का मार्कशीट, उसके बाद टेंथ का सर्टिफिकेट, उसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ट्रेड का जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो, ये सब कुछ आप लोग को लेकर जाने होंगे। अगर एनसीसी है तो एनसीसी सर्टिफिकेट, और वो सब कुछ आप लोग को ओरिजिनल लेके जाना है। वहां पे आप लोग को वो सारे चीज चेक होंगे। Then आप लोग डॉक्यूमेंट्स में अगर पक्का पक्की ओके होता है, सब चीज़ आप लोग का जेन्यून होता है, क्योंकि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट में बहुत सारे कैंडिडेट आउट होते हैं, ठीक है, तो बिल्कुल आप लोग का सब कुछ सही होता है, तो फिर आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगा। आप लोग डॉक्यूमेंटेशन को भी पास कर लिया है और आपको फिर नेक्स्ट स्टेज में आप लोग को भेजा जाएगा। नेक्स्ट स्टेज जो होगा दोस्तों आप लोग का होगा ट्रेड टेस्ट। जैसे कि ट्रेड टेस्ट होगा डॉक्यूमेंटेशन क्लियर करने वाले कैंडिडेट का। ट्रेड टेस्ट में होगा दोस्तों कैसे, जैसे किसी कुक से, किसी ने कुक से फॉर्म फिलअप किया तो कुक में क्या होता है, खाना वाना बनाना होता है, तो आपका जो भी कैंडिडेट पास के लिए, जैसे ये कैंडिडेट एक नंबर कैंडिडेट पास हो गया तो इसको बुलाया जाएगा सबसे पहले और इससे पूछा जाए कि भाई रोटी बनाकर दिखा, रोटी आता है बनाने, तो ये रोटी बना के दिखा देगा, भाई रोटी बना लिया बिल्कुल सही है, तो चलो ये ठीक है। उसके बाद चार पाँच दाल यहाँ पर रख दी जाएंगे, पूछा जाएगा कि ये कौन कौन से दाल है, या फिर आपको बोला जाएगा कि सलाद बना के दिखाओ भाई, तो आप सलाद बना के दिखाओगे। ये सब कुछ जो भी बोला चार पाँच काम करने के लिए अगर कर लेते हो तो भाई आप ट्रेड टेस्ट को पास कर लेते हो। अब जो भी कैंडिडेट ट्रेड टेस्ट को पास कर लेते हैं, समझ जाओ कि उसका 80% जॉब अब हाथ में हो चुका है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ट्रेड टेस्ट में आउट हो जाते हैं। अब यहां पर आता है दोस्तों रिटन एग्जामिनेशन, जो सबसे ज़्यादा मस्ट होता है, ठीक है। अब रिटन एग्जामिनेशन में आपको देखिए दोस्तों क्या होगा, तो गर्ल्स हो या बॉयज हो, ठीक है, मेल हो या फीमेल हो, दोनों के लिए जो दोस्तों एग्जामिनेशन होने वाला है सेम रहता है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दोस्तों, जैसे कि आप लोग को 100 नंबर के पेपर होंगे, ठीक है, जो भी ट्रेड से आप फॉर्म को फिलअप किए हो 100 नंबर के यहाँ पर आप लोग को पेपर होंगे और यहाँ पर 100 नंबर यहाँ पर के लिए दो घंटा आप लोगों को टाइम दिए जाएंगे। 25-25 मार्क्स से क्वेश्चन होंगे, जिसमें आप लोग को जनरल नॉलेज से क्वेश्चन होंगे, मैथ से क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग से क्वेश्चन होंगे और बेसिक नॉलेज आप लोग को हिंदी और इंग्लिश से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। टोटल सौ नंबर के क्वेश्चन होंगे और आप लोग को इसी सौ नंबर में आप लोग को अच्छे खासे रिजल्ट करना होगा, तभी अच्छे खासे नंबर लाना होगा, तभी आप लोगों को पता चलेगा। एक बता दूंगा कट ऑफ वाली वीडियो के कितने पे लाओ नंबर लाओगे तो आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। देन उस वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चैनल पे बने रहिएगा, वीडियो बन जाएगा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो जाके आप लोग देख सकते हो, ठीक है। बाकी बात नीचे आते हैं, ये जो भी एग्जाम टेस्ट जो भी कैंडिडेट अगर हो जाता है जिनका भी, देन एग्जाम देने के बाद आप लोग का होगा दोस्तों मेडिकल टेस्ट। क्या होगा दोस्तों? Medical test. अब मेडिकल होगा कैसे भाई, वो आता है यहाँ पर टॉपिक। तो मेडिकल में होगा जैसे कि आर्मी के अंदर मेडिकल होता है दोस्तों, यहाँ पर देखो डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, ठीक है, तो वो फुल्ली मेडिकल आप लोग का बॉडी का लिया जाएगा और जो भी कैंडिडेट मेडिकल में पास होंगे, जैसे कि मेडिकल में क्या होते हैं चेक भाई, कान होते हैं चेक, आंख होते हैं चेक, फिर हाथ होते हैं चेक, पैर होते हैं चेक, टूटा हुआ है कि नहीं, प्राइवेट जो पार्ट होते हैं वो होते हैं चेक। तो आपको पता होगा कि आर्मी के अंदर मेडिकल कैसे होता है। बाकी बात मेडिकल की वीडियो चाहिए तो बताना, मैं बना दूंगा उस पर भी वीडियो। तो मेडिकल टेस्ट होगा और जो भी कैंडिडेट भाई इतना चीज़ क्लियर कर लेता है, मेडिकल भी पास हो जाता है और एक कट मतलब कि मेरिट आएगा, जो कट ऑफ जिसको बोलते हैं, तो वो कट ऑफ पार कर जाएगा जो भी, तो भाई उसका सिलेक्शन फाइनली BSF Tradesmen के अंदर हो चुका है और वो अब जॉब करने के लिए रेडी हो चुका है, ठीक है। तो ये रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट पूछ रहे थे कि सर मतलब कि कहाँ पे मतलब कि कैसे होगा, मतलब सबसे पहले क्या होगा। और अब चलिए हम बात कर लेते हैं, ये सब कुछ पता चलेगा सबसे पहले क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं ये सभी चीज़ कहाँ होगा, सबके अपना अपना स्टेट में होगा या कोई दूसरा स्टेट में होगा। तो देखो भाई सबके लिए यहाँ पर बताया गया, सबके स्टेट का जो होगा एग्जाम दोस्तों वो अलग अलग होगा। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, यहाँ पर देखोगे recruitment agency R A centre for examination, जैसे कि आप लोग का एग्जामिनेशन जो होगा यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Jammu and Kashmir लद्दाख रीजन के जो भी हैं भाई, तो उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ बनता है भाई, फ्रंटियर हेडक्वार्टर बीएसएफ श्रीनगर में बनता है। अब उनका जो भी एग्जाम होगा या फिजिकल होगा, जो भी होगा, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे होगा, इस एड्रेस पे होगा, ठीक है। तो वो चीज़ बताया गया। वैसे करके सारे स्टेट का यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है। जैसे कि ये तीन स्टेट यहाँ पर देख रहे हो, तो इन तीनों स्टेट का पंजाब में होगा, और पंजाब में कहाँ होगा तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो जलंधर कैंट में होने वाला है, ठीक है, बीएसएफ का हेडक्वार्टर वहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोगों को सभी का दे दिया है। बाकी बात फिर नीचे जाओगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बिहार हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बिहार, हरियाणा और राजस्थान वालों का कहाँ होगा, राजस्थान में होगा। बिहार और सिक्किम वालों का कहाँ होगा, बंगाल में होगा, नॉर्थ बंगाल में एग्जाम होगा। तो ये सारा चीज़ बताया गया। फिर बंगाल वाला का कहाँ होगा, बंगाल वाला का बंगाल में होगा। ये सब कुछ आप लोग देख सकते हो। बाकी बात आप लोग अपना अपना स्टेट का पढ़ लेना। मैं ये नोटिफिकेशन को अपने टेलीग्राम चैनल SG STUDY पर डाल दूंगा, लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूं, तो जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना और अपना स्टेट का देख लेना कि आप लोग का कहाँ पे होना है। वहीं पे आप लोग का एग्जाम, फिजिकल विजिकल जो भी होगा सब कुछ वहीं पे होगा। I hope कि जो भी जानकारी थी मैंने अच्छे तरीके से आप लोग को दे दिया, कोई भी डाउट नहीं बचा है। अगर अभी भी कोई डाउट बचा है मेरे भाई तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, या Instagram पर भी तो फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूछ लेना, वहां पे भी मैं बता दूंगा। बाकी बात दोस्तों आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो, ठीक है, जल्दी से सपोर्ट करो सेकंड चैनल पर भी जाकर। अभी तक सेकंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो वहां पे भी आप लोग को देखने को मिलेगा। तो प्लीज आप लोग जाओ, यहां पे जैसे सपोर्ट दिखा रहा हूं, सेकंड चैनल पे भी जाकर सपोर्ट दिखाओ। बाकी बात इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, बहुत सारे कैंडिडेट का ये सवाल था इसलिए मैंने इस वीडियो को बना दिया है, तो इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी वीडियो देखने के लिए। हो सकता है तो बीएसएफ की यहाँ पर क्लास भी चलवा देंगे अगर बहुत सारे कैंडिडेट हो जाते हैं तो, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लेना, ठीक है। मिलते हैं एक और वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।